इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Thyrox 75 Tablet एक दवा है जिसका इस्तेमाल निष्क्रिय थायराइड ग्रंथि हाइपोथायरॉयडिज्म के इलाज के लिए किया जाता है। यह उस हार्मोन की जगह लेता है जो आपके थायराइड ग्रंथि द्वारा पर्याप्त मात्रा में उत्पादित नहीं किया जा रहा है और आपके शरीर की ऊर्जा और चयापचय को नियंत्रित करने में मदद करता है। इससे पहले कि आप Thyrox 75 Tablet लेना शुरू करें, आपका डॉक्टर यह देखने के लिए रक्त परीक्षण करेगा कि आपको कितनी खुराक चाहिए। एक बार जब आप दवा लेना शुरू कर देते हैं तो यह देखने के लिए आपके नियमित रक्त परीक्षण होंगे कि यह कितनी अच्छी तरह काम कर रहा है और खुराक को समय समय पर समायोजित किया जा सकता है। इसे दिन के पहले भोजन से पहले खाली पेट लेना सबसे अच्छा है। अधिकतम लाभ पाने के लिए आपको यह दवा नियमित रूप से लेनी चाहिए। आपके लक्षणों में सुधार शुरू होने में कई सप्ताह लग सकते हैं। आपको इसे जीवन भर लेने की आवश्यकता हो सकती है। यदि आप इसे लेना बंद कर देते हैं तो आपके लक्षण वापस आने की संभावना है। इस दवा का सबसे आम दुष्प्रभाव आपकी आवश्यकता से अधिक खुराक लेने के कारण होता है। संभावित Side effects में पेल्पिटेशन, अनियमित दिल की धड़कन, उल्टी, चिंता, दस्त, वजन कम होना, घबराहट या बेचैनी शामिल हैं। एक बार जब आप सही खुराक ले लेंगे तो अधिकांश दुष्प्रभाव गायब हो जाएंगे। यदि आपके पास बहुत अधिक तापमान, तेज या अनियमित हृदय गति, निम्न रक्तचाप, आंख, त्वचा में पीलापन, भ्रम या दौरे हैं तो तुरंत अपने चिकित्सक को बुलाएं। Thyrox 75 Tablet वजन घटाने का कारण हो सकता है, लेकिन मोटापे के इलाज के लिए निर्धारित या लिया नहीं जाना चाहिए। यदि आप इस दवा को लेते समय गर्भवती हो जाती हैं तो तुरंत अपने डॉक्टर को सूचित करें क्योंकि खुराक को बढ़ाना, समायोजित करना पड़ सकता है। कई अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके को प्रभावित करती हैं। अगर आप कोई अन्य दवा ले रहे हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह लें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।